Do like us.
Comment on our video.
And subscribe our YouTube channel.
mahendraguru.com.
The Brahmastra for Success.
Your success is
Your success is our success.
नमस्कार, आप सबका स्वागत है एंड ऑफ Confusion के अंदर। आज का विषय जनरल अवेयरनेस में है आरबीआई और मौद्रिक नीति भाग एक। वीडियो को शुरू करने से पहले सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल को, डाउनलोड करें न्यू Mahendras ऐप जिसमें महिंद्रा और Mahendra Guru के फीचर्स हैं। आइए देखते हैं आरबीआई के बारे में। पिछले वीडियो में हमने चर्चा की कि हिल्टन यंग समिति द्वारा आरबीआई बनाया गया और वो बना अप्रैल एक उन्नीस सौ पैंतीस में। शुरुआती दौर में इसका मुख्यालय जो था वो कलकत्ता में था, पर 1937 के बाद ये शिफ्ट हो गया मुंबई में और तब से लेकर अब तक ये मुंबई में है या बॉम्बे में है। इनिशियली अगर बात करें तो ये एक प्राइवेट ओन्ड बैंक था, एक सरकारी बैंक नहीं था, पर आज़ादी के बाद उन्नीस सौ उनचास में जब इसका राष्ट्रीयकरण हुआ तो ये बन गया एक फुली ओन्ड गवर्नमेंट बैंक और आगे चलकर ये बना सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। तो आइए जानते हैं इस सेंट्रल बैंक के बारे में जो भारत का एक तरह से जो बैंकिंग सिस्टम उससे मैनेज करता है। सबसे मुख्य जो इसका अंग है वो है सेंट्रल बोर्ड, जिसे हम हिंदी में कह सकते हैं केंद्रीय बोर्ड। इस बोर्ड का मुख्य मकसद है कि जो सारे आरबीआई के फंक्शंस हैं उसे निहित करना, उसके मानदंड पेश करना। गवर्नमेंट का ये मानना है कि आरबीआई एक्ट के ज़रिए ये बोर्ड बना है और बोर्ड का जो नियुक्ति होती है वो हर चार साल पे अपॉइंट होता है और नॉमिनेट किए जाते हैं। मुख्य मुद्दा यहाँ पर यह है कि कोई भी गाइडलाइन जो आरबीआई करेगा वो इस बोर्ड के ज़रिए करेगा। अगर हम इस बोर्ड की स्ट्रक्चरिंग की बात करें, कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, तो दो तरह के यहाँ जहाँ पर लोग होंगे, एक होंगे ऑफिशियल डायरेक्टर्स और दूसरे होंगे नॉन ऑफिशियल। ऑफिशियल में ऐसे होंगे जो फुल टाइम होंगे, जिनमें एक गवर्नर जो आरबीआई गवर्नर है उर्जित आर पटेल साहब अभी हैं, और फिर होंगे आपके चार डिप्टी गवर्नर्स जिनमें से वर्तमान में तीन की ही पोस्ट है, एक अभी रिक्त, एक अभी पोस्ट वेकेंट है। तो RBI governor Urjit R Patel, S S Mundra, R Gandhi और एन एस विश्वनाथन, ये चार लोग होंगे फुल टाइम मेंबर्स वर्तमान में। और फिर कुछ होंगे नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स जिनमें कुछ नामित किए जाएंगे सरकार द्वारा, जिनमें दस डायरेक्टर होंगे अलग अलग फील्ड से और दो होंगे गवर्नमेंट ऑफिशियल। साथ ही साथ जो चार इनके जोनल ऑफिस हैं, दिल्ली में है, मुंबई में है, उन चार ऑफिस के जो हेड होंगे वो भी यहाँ होंगे फोर डायरेक्टर्स। तो कुल ऐसा बनेगा आपका कॉन्स्टिट्यूशन एक सेंट्रल बोर्ड का आरबीआई के अंदर। आगे बढ़ें और आए अहम मुद्दे पर जो इस वीडियो का है, वो है मुख्य कार्य कौन-कौन से हैं। सबसे पहला कार्य जिस पर हम अलग से वीडियो बनाएंगे, इसके बाद का जो पार्ट होगा जो है मौद्रिक नीति का जो एक अथॉरिटी है, जो उसका नियंत्रक है, वो आरबीआई है। आरबीआई का मुख्य मकसद है फॉर्मुलेट करना कि क्या चीज़ें होंगी, उनको, उनको इम्प्लीमेंट कराना और साथ-साथ यह देखते रहना, ये सर्वे करते रहना कि जो मौद्रिक नीति है वो सही है। जो एक मुख्य उद्देश्य है वो है भारत के अंदर जो मूल्य वृद्धि है या मूल्य में कमी है उसमें एक समन्वय बैठाना, साथ ही साथ यह देखना कि पर्याप्त मात्रा में, प्रचुर मात्रा में क्रेडिट या पैसा पहुंचे अलग-अलग क्षेत्रों में। ये था पहला फंक्शन। सेकंड फंक्शन की बात करें जो है एक तरह से जो सुपरवाइजर है, निरीक्षक है और जो एक नियंत्रक है वित्तीय सिस्टम का भारत में, वो कौन है सर? आरबीआई। काफ़ी हद तक बैंकों के लिए तो जितने भी बैंकिंग ऑपरेशंस हैं उनके जो बड़े-बड़े मानदंड है, मापदंड हैं उन्हें कौन देता है सर? आरबीआई देता है। इसके पूछे, इसके पीछे मुख्य मकसद ये है सर कि जो एक इमेज है बैंक की, जो एक इमेज भारत में बैंकिंग प्रणाली की है, उस पर चोट ना पहुंचे। कई बार क्या होता है कि टीम का जो एक बुरा या अच्छा जो एक जाता है क्रेडिट जाता है कैप्टन को। सिमिलरली एक जो इमेज है उसे अच्छा करने में जो सबसे बड़ा रोल प्ले करती है वो आरबीआई। तो उसका एक मुख्य कार्य है कि हर समय वो कोशिश करे कि जो पब्लिक का कॉन्फिडेंस है उसे बरकरार रखे, जो जमा जो जमा करता है उनके इंटरेस्ट की बात करे और ऐसे बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करे जो उनके लिए सरल, सिंपल और ज़्यादा ही सस्ते होंगे। यह एक मेन मकसद है इस सेकेंड फंक्शन में जो है नियंत्रक और साथ साथ निरीक्षक भारतीय बैंकिंग वित्तीय प्रणाली का। आइए बढ़ते हैं आगे और दो और फंक्शंस आगे। जो फॉरेन एक्सचेंज, जो विदेशी विनिमय है उसका मैनेजर फेमा अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे के तहत जो है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के तहत कहा गया है कि आरबीआई जो होगा वो हर एंट्री लेवल पर देश के अंदर फॉरेन एक्सचेंज को चेक करेगा। यहाँ पर जो एक मेन मकसद वो ये है कि जो बाहरी ट्रेड है, जो एक्सटर्नल ट्रेड है और जो पेमेंट भुगतान है उसको एक तरह से मुहैया कराना और साथ साथ इस बात का प्रचार भी करना कि भारत के अंदर इस निवेश का सही समय पर और एक, एक सिरे से डेवलपमेंट किया जाए। एक और फंक्शन है इश्यूअर ऑफ करेंसी। भारत का, और ये मैं क्लियरली कह रहा हूँ आपसे, भारत का एकमात्र जो जारी करता है करेंसीज का वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। यह जाना ज़रूरी है कि जो एक रुपये का सिक्का और कॉइन है उसे करता है गवर्नमेंट, पर उसके अलावा सारे कार्य कौन करता है सर इशू करने के, वो है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि चार मिंट्स कौन से, उनको आप पढ़िएगा, ये आपका होमवर्क है, और चार जो प्रिंटिंग प्रेस हैं। यहाँ जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि एक तरह से जो पब्लिक की डिमांड है करेंसी की उसे मुहैया कराना और समय-समय पर उनकी क्वालिटी, उनकी कलेक्शन और उनका जो एक विस्तारण है, जो उनका एक वितरण जो है उसे देखना। तो ये एक फंक्शन है इश्यूअर ऑफ करेंसी या मुद्रा का जारीकर्ता। दो और फंक्शंस, एक जो एक डेवलप का रोल है इनका और जो अलग फंक्शंस हैं। इनका मेन मकसद है कि जो भी ऐसे हित जो बैंकिंग के ज़रिए देश के भले के लिए हों उन्हें प्रमोट करना, उन्हें प्रचार करना। साथ साथ दो और बड़े फंक्शंस, गवर्नमेंट का बैंकर और बैंकर और बैंक्स का बैंकर, दोनों ही फंक्शन में सेम बात होती है। बात सेम ये होती है कि जितने ही सारे फंक्शंस हैं, अगर बात करें हम बैंकर टू द गवर्नमेंट की, तो जितने भी सारे पैरा बैंकिंग फंक्शंस हैं, चाहे उनके खाते मैनेज करना हो, चाहे उनका पैसा निवेश करना हो, लोन दिलवाना हो, ये सारे फंक्शन चाहे वो केंद्र सरकार के हो या फिर राज्य के हो, उसे कौन करता है सर? आरबीआई। यहाँ पर दो अहम मुद्दे हैं जो अगर आया एग्जाम में तो आप जान लीजिएगा। दो खाते मेंटेन होते हैं, एक एसजीएल और एक होता है करंट अकाउंट। जो चालू खाता है वो समय समय पर उसमें पैसा आएगा जाएगा। एसजीएल जो है उसमें कैश के अलावा, कैश तो होता नहीं, उसमें जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं, जो अप्रूव सिक्योरिटीज़ हैं, उनके जो नॉन कैश सिक्योरिटीज़ हैं उसको रखा जाता है। साथ साथ अगर बात करें बैंकर टू बैंक्स की, तो एक क्वेश्चन जो आया था दो साल पहले कि लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट, आखिरी समय में ऋणदाता कौन है बैंक का, तो वो है सर आपका आरबीआई, जो यह भी निहित करता है कि ना सिर्फ उन्हें लाइसेंस दे, उनका देखभाल करे, पर सही समय पर उन्हें पैसा भी मुहैया कराए ताकि वो अपनी बैंकिंग कार्य को जारी रख सकें।
तो ये थे हमारे फंक्शंस। और अब आखिरी जो स्लाइड है वो है उनकी जो अनुषंगी है, जो उनकी सब्सिडरीज हैं होली ओन्ड, उनमें तीन है सर। पहला है DICGC, जिसका फुल फॉर्म है deposit insurance and credit guarantee corporation of India. Second है sir B R B N M P L, Bharatiya reserve bank note Mudran private limited, और फिर है आपका सर नेशनल हाउसिंग बैंक या NHB। सवाल यहाँ पर जो आया है कई बार वो आया है कि कौन कौन से हैं या कौन कौन से नहीं हैं, तो ये रहे वो तीन जो हैं। एक और सवाल जो आप पढ़ सकते हैं, जो आपका होमवर्क है, वो है इनके जो फाउंडेशन डेट्स हैं। एग्जाम्पल तौर पर अगर हम बात करें तो जो आपका NHB है वो 1988 के दौरान बना, तो वो देख लीजिएगा। सिमिलरली बाकी दोनों का क्या है उसको देख लीजिएगा। या अहम मुद्दा यह भी है कि जो DICGC है वो एक लाख का जो एक प्राथमिक बीमा है अकाउंट्स पर वो भी वो भी मैनेज करता है, तो ये एक और फंक्शन है। तो ये कुछ बात थी हमारी इन सब्सिडरीज़ की। हमने सर कोशिश किया है कि पाँच से आठ मिनट के अंदर आपको वो चीज़ मुहैया कराएं जो एग्जाम में आती हैं। कहने को बहुत कुछ है, बताने को बहुत कुछ है, पर यह जो एक डिटेल है, ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये पर्याप्त है आपके IBPS PO mains और IBPS clerk mains के लिए। तो आप हमें लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और देखते रहें हमारा एक खास YouTube channel Mahendra Guru dot com, the Brahmastra for success. आपकी सफलता में ही हमारी सफलता है। धन्यवाद।